Mukhar Samwad की ओर से आप सभी दर्शकों और पाठकों को शारदीय नवरात्र की हार्दिक शुभकामनाएं।
झारखंड में 1932 के खतियान को लेकर लॉजिकली बातें अब की जा रही हैं। सर्वदलीय बैठक बुलाने की बातें भी मुख्यमंत्री की ओर से आई हैं और ऐसे में कई कानूनी पहलू भी हैं। और वहीं कुर्मियों का आंदोलन आदिवासी बनाने को लेकर भी राज्य में चलता रहा और ऐसे में त्योहारों के बाद ये आंदोलन और तेज होने की संभावना है। ऐसे में आदिवासी समाज कहाँ जाएगा और पूरी तफसील से उनसे बात करेंगे जो आदिवासियों के बड़े नेता हैं, आदिवासियों के सेंगल अभियान को चला रहे हैं। इस समय हमारे साथ आदिवासियों के बड़े नेता और पूर्व सांसद सालखन मुर्मू हैं, उनसे बात करते हैं। सालखन मुर्मू जी, ये बताइए, आपने कहा है कि 1932 का खतियान जो है उस आधारित जो स्थानीय नीति बनेगी वो लॉजिकली कोर्ट में नहीं टिक पाएगी, क्या उसका कारण आप मानते हैं?
सरकार ने घोषित किया है अभी, ये मात्र एक राजनीतिक स्टंट है, व्यवहारिक नहीं है, ये कभी लागू नहीं हो सकती है। यही चीज़ माननीय मुख्यमंत्री तब के बाबूलाल मरांडी जी ने भी लागू किया था, बत्तीस का खतियान और सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण ओबीसी को, तो उसको हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया। अब इस सरकार ने जो घोषणा किया है, क्या घोषणा किया है, हम इस सुधार कानून जिसको लैंड रिफॉर्म्स कहा जाता है वो रखे जाते हैं ताकि उन कानूनों को बार बार कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जाए। तो ये स्थानीयता आरक्षण आदि का मामला वहाँ नहीं जा सकता है। जाने से भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है हमारा समीक्षा का अधिकार है, कोई भी कानून जो गैर संवैधानिक होगा, गैर कानूनी होगा तो हम उसको समीक्षा करेंगे। लेकिन हेमंत सोरेन को भी पता है कि कोर्ट का तलवार लटका हुआ है, तो ये झुनझुना है, कभी लागू नहीं होगा। मैं तो कहूँगा बत्तीस के खतियान के आधार पर जो लोग देने की बात कर रहे हैं, लेने की बात कर रहे हैं, सब एक प्रकार से झुनझुना को बजा रहे हैं और एक दूसरे को बेवकूफ़ बनाने का काम कर रहे हैं। इसलिए लीगल पहलू इसका ये भी है कि ये कोई भी कोर्ट में इसको तो जाना ही है, जैसे ही विधानसभा में पास होगा या अभी भी इसी घोषणा के आधार पर कोई कोर्ट में जा सकता है, पीआईएल कर सकता है कि समाज में हिंसा फैलने वाली है, समाज में आपसी तनाव फैलने वाला है, बाहरी भीतरी होने वाला है। तो ये जो जो घोषणा है ये बिल्कुल राजनीतिक है। और हेमंत सोरेन का अभी लगता है मेंटल बैलेंस थोड़ा गड़बड़ा गया है। ये जो लिफाफा का चक्कर है, कब उनका मामला कुर्सी खाली करो वाला हो जाएगा, इसलिए धड़ल्ले से वो एक से एक घोषणा मार रहे हैं ताकि कुछ हो भी जाए हम बोल सकें, देखो भाई हमने तो घोषणा किया था, अब सरकार ने कुछ ऐसा कर दिया, हमको कुर्सी से भगा दिया, फिर से एक बार वोट दो।
मैं इस मुद्दे पर इतना ही कहूँगा, चूँकि ये डोमिसाइल आंदोलन का शुरुआत हमारे नेतृत्व में हुआ था, हमारे साथ बंधु तिर्की, चमरा लिंडा और आदिवासी छात्र संघ के लोग थे। उस समय हमने खतियान आधारित आंदोलन नहीं किया था। हमारा कहना था कि संविधान के अनुच्छेद 16 के 3 में किसी राज्य के स्थानीय लोगों को प्राथमिकता देने का प्रावधान है, जैसे सभी राज्यों में है। तो झारखंड राज्य बन गया तो यहाँ के जो असली लोग हैं, आदिवासी और मूलवासी, वो बेचारे सोचते रहे कब हमारा राज बनेगा। राज बन गया तो उनको प्राथमिकता देने का कोई आधार, लेकिन संविधान सम्मत होना चाहिए। और झारखंड हाईकोर्ट ने भी जब इसको खारिज किया 27 नवंबर 2002 को, तो खारिज करने के समय उन्होंने ये नहीं कहा कि डोमिसाइल गैर संवैधानिक है। उन्होंने कहा ये ये गैर संवैधानिक हो गया आपका जो प्रस्ताव है, इसको पुनर्परिभाषित कीजिए। और ये भी कहा कि भाषा संस्कृति आदि को आप आधार बना सकते हैं। सब चीज़ लिखा हुआ है, मैं तो उस पर एक पुस्तक भी लिखा हूँ। और जब चौथी बार हेमंत सोरेन साहब मुख्यमंत्री बने थे, 23 अगस्त 2013 साल को किताब और लिख के उनको मैंने दिया था कि हाईकोर्ट का फैसला ऐसा है, उसके ऊपर हम लोग इस आधार से स्थानीय नीति को पुनर्परिभाषित कर सकते हैं। तो हेमंत सोरेन या कोई भी पार्टी और नेता पर मेरा दोषारोपण है कि 2002 में ये खारिज हुआ, उसके बाद कोई भी क्यों नहीं हाईकोर्ट या सुप्रीम कोर्ट गया, इसको जो खारिज हुआ उसको खारिज करके स्थापित करने का। अभी हेमंत सोरेन पर भी ये सवाल पैदा होता है, आपने 20 साल में ऐसा कुछ नहीं किया कि झारखंड हाईकोर्ट ने जिन कारणों से इस कानून को खारिज किया है उसको आप खारिज करके बताते, तो अभी किस आधार से आप ये नया चीज़ ला रहे हैं, सेम चीज़ है। तो ये मैं कहूँगा हेमंत सोरेन, जेएमएम पार्टी या यूपीए के सभी घटक दोषीदार हैं जनता को ठगने के लिए। और विपक्ष में भी मैं ये लोबिन हेम्ब्रोम या गीताश्री मैडम जी हैं और जितने भी लोग, वो एक महतो जी जयराम महतो हैं, इनसे भी मैं आग्रह करूंगा कि बत्तीस छत्तीस बोल के झारखंड को अनिश्चितता के दौर पर खड़ा नहीं करना चाहिए। विकल्प हमारा ये है कि झारखंड में जितनी भी सरकारी या गैर सरकारी नौकरियां हैं उसका नब्बे भाग हिस्सा ग्रामीण क्षेत्रों को दे दीजिए, दस भाग हिस्सा शहरी क्षेत्रों को दे दीजिए। मान लिया एक लाख नौकरी है तो नब्बे हज़ार नौकरी गांव को जाए, दस हज़ार नौकरी शहरों को रहे, कोई खतियान की ज़रूरत नहीं है। प्रखंड वाइज कोटा बना के केवल उसी प्रखंड के आवेदकों से भरिए, तो प्रखंड में जो आवेदक होंगे, चाहे वो फॉरवर्ड हो, बैकवर्ड हो, एसटी हो, एससी हो, ओबीसी, उसका गांव का नाम, टोला का नाम, वार्ड का नाम, घर का नाम सबको पता है। कोई बाहरी आदमी आवेदन करेगा तो लोग बोलेंगे नहीं ये तो यहाँ का आदमी नहीं है, तो स्वतः लोगों की पहचान हो जाएगी और असली लोगों को नौकरी भी मिलेगी। तो इस कानून को, माने ऐसा प्रस्ताव को लागू करने से शहर में भी बहुत सारे लोग आ गए, कोई पहले आया कोई पीछे आया, अरे लेने दो ना दस प्रतिशत नौकरी। ये नौकरी का झमेला भवेला के नाम पर यदि खतियान को हम सामने रखेंगे तो इसमें और एक टेक्निकल मामला है कि बहुत सारे दर्जा है ना लोकल लोगों का दर्जा है, वो बेचारे मारे जा रहे हैं, नंगा किए जा रहे हैं। तो कल को यहाँ आएंगे, आप बोलेंगे खतियान दिखाओ, तो डेढ़ सौ दो सौ साल गया हुआ आदिवासी संताल मुंडा उरांव कहाँ से खतियान लाएगा? तीसरी बात, यहाँ सर्वे सेटलमेंट बहुत जगह अलग अलग समय पर हुआ है, बहुत लोगों का खतियान नहीं है और बहुत सारे विस्थापित लोग कहाँ से खतियान लाएंगे? तो खतियान कोई फाइनल मापदंड नहीं हो सकता है। भारत देश में अंग्रेज 200 साल तक थे और वही लोग खतियान भी शुरू किए हैं, उनका भी खतियान रहा होगा, लेकिन वो भारतीय नहीं बन सके इसलिए कि उनकी भाषा, संस्कृति और जाति भारतीय नहीं थी। तो झारखंड में भी स्थानीयता का आधार, वैज्ञानिक आधार मैं कहूँगा, जिसको सब नेशनलिटी या उपराष्ट्रीयता भी कहा जाता है, वो भाषा, संस्कृति और जाति का आधार है। भारत देश में राज्यों का बंटवारा हुआ, पंजाब, गुजरात, बिहार, उड़ीसा, बंगाल, जाति, भाषा, संस्कृति के आधार पर। झारखंड का भी बंटवारा इसी आधार पर हुआ, बिरसा मुंडा के जन्मदिन पर। ये मूलतः एक आदिवासी राज है, लेकिन आदिवासी के साथ मूलवासी भी है जो आदिवासी के साथ लंबे समय से रहते हैं। तो उनकी भाषा, संस्कृति, जाति और सोच, संस्कार, खाना पीना, रहन सहन, पर्व त्यौहार अलग है, मगर यहाँ सबको रहने का अधिकार है भारत के नागरिक के रूप में। और उसी के साथ ये भी देखना है कि जो असली आदिवासी हैं, हम आज के आदिवासी नहीं हैं, अंग्रेजों के साथ लड़ते भिड़ते हमारे लिए बहुत सारा संवैधानिक प्रावधान बना है। तो उन आदिवासियों को गला काट के आप किसी और को आदिवासी बना दीजिएगा फ़ायदे के लिए, जिसके पास आदिवासी का गुण ना हो, तो ये अन्याय होगा, इनजस्टिस होगा।
ये थे सालखन मुर्मू जो बता रहे थे कि अगर कुर्मियों को आदिवासी का दर्जा दिया जाता है तो ऐसे में आदिवासियों की हकमारी होगी और उनके अधिकार और हक को एक तरह से कुर्मी लेकर चले जाएंगे। ऐसे में आदिवासी समाज असहाय महसूस करेगा। सहयोगी संजय के साथ अशोक कुमार, mukhar samwad, रांची।
मिनी लंदन मैकलुस्कीगंज प्रकृति की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार। आइए अपने यादगार लम्हों को बिताइए ड्रीम डेस्टिनेशन में। राजधानी रांची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन।
जब टूटती है आस, जब थकती है सांस, जब रूठते हैं अपने, मुंह मोड़ता है जमाना, जब अंगड़ाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिट निशान। देखिए मेरे साथ संघर्ष की दास्तां।